मैंने आपको ये दोनों बोर्ड का tracing करवाया, सब कुछ सेम था, इसलिए ये IC मैं इसमें लगा रहा हूँ कि शायद काम कर जाए। ये शॉर्ट हो गया था, तो हो सकता है आगे भी कोई दिक्कत हो जिसके कारण शॉर्ट हुआ हो ये। तो अभी हम इसको Supply सीरीज लैंप से देंगे। अगर ये सही रहा उसके बाद डायरेक्ट लगाएंगे। कोई भी बोर्ड हो उसको संभाल के रखें। बहुत ऐसा कंपोनेंट होता है जो कि आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, जो पुराने बोर्ड में मिल जाएगा। हेलो दोस्तों, घरों में जो CCTV camera लगा होता है उसी को ऑपरेट करने के लिए ये SMPS supply लगाया जाता है। तो ये ख़राब हो गया है, तो आज की वीडियो में यही जानेंगे कि इसमें क्या दिक्कत है, इसको कैसे चेक करेंगे और उसके बाद रिपेयर करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले मैं इसको चेक कर लेता हूँ। तो देखिए ये प्लग है, इसको मैं AC में लगा दिया। ये देखिए ये इनपुट 100 वोल्ट से 220 वोल्ट पे काम करेगा। 12 वोल्ट 2 एम्पियर आउटपुट वोल्टेज है इसका। लेकिन ये LED नहीं ग्लो कर रहा है, इसका मतलब ये बिल्कुल डेड है। अब इसको यहाँ पे माइनस प्लस वोल्टेज चेक करेंगे। यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो अब इसको खोल लेते हैं। तो सबसे पहले ये प्लग को निकाल लेंगे, उसके बाद इसके दो पेंच को खोलेंगे। अब देखिए ये दोनों पेंच खुल गया। अब इसको यहाँ से पकड़ के ऐसे आराम से इसको खोल लेंगे। अब तो देखिए इसका PCB board बाहर निकल गया। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि इसमें देखेंगे कि कोई कंपोनेंट डैमेज तो नहीं हुआ है। तो देखिए यहाँ पे ये IC बिल्कुल फटा हुआ दिख रहा है। देखिए ये जो IC है ये बिल्कुल फट गया है, दिख रहा होगा आप लोग को। तो ये IC फटा हुआ है जिसके कारण ये बिल्कुल डेड है। तो इसको क्या करेंगे कि अब ये IC फटने का कोई कारण होगा, तो पहले स्टेप बाय स्टेप कैसे इसको चेक करना है वो समझेंगे। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज में लगा लेंगे। अब देखिए ये बजर रेंज भी बोलते हैं इसको, यहाँ कंटिन्यूटी चेक किया जाता है। तो अब इस रेंज में लगा के इसका कंपोनेंट चेक करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे ये दो पॉइंट पे AC मिल रहा है, जहाँ पे ये मेन लीड लगा हुआ है प्लग वाला। ये जो प्लग है उसका एक एक वायर को चेक कर लेंगे जहाँ तक कहीं ये भी ख़राब ना हो। तो देखिए ये सही है। उसके बाद इधर चेक कर लेंगे, देखिए ये भी पॉइंट सही है, यानी कि लीड बिल्कुल सही है। अब इसे आगे बढ़ेंगे, यहाँ और यहाँ एसी वाला मेन लीड कनेक्ट हुआ है। तो यहाँ से देखिए एक ये पॉइंट है, तो यहाँ से क्या लगा हुआ है, हाँ देखिए यहाँ से और यहाँ फ्यूज लगा हुआ है। ये फ्यूज से यहाँ देखिए, यहाँ से फ्यूज के द्वारा ये Supply इस कंपोनेंट को Supply मिल रहा है। तो ये फ्यूज चेक कर लेंगे। तो ये देखिए फ्यूज कटा हुआ है क्योंकि यहाँ पे बीप की आवाज़ आनी चाहिए थी। अब देखिए यहाँ से Supply ये कॉयल से आगे बढ़ता है, तो ये चेक कर लेंगे, ये सही है। इधर वाला भी चेक कर लेंगे, देखिए ये भी सही है। उसके बाद ये 4 डायोड का ब्रिज रेक्टिफायर बनाया हुआ है, तो इस डायोड को भी चेक कर लेंगे, किसी में बीप की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। देखिए बीप की आवाज़ तो नहीं आ रही, लेकिन ये चारों डायोड में कंटिन्यूटी बता रहा है, जो कि नहीं बताना चाहिए था, लेकिन ये इसलिए बता रहा है कि शायद ये आईसी शॉर्ट हो गया है। इसको फिर से ये माइनस प्लस की Supply ये कंडेंसर पे चेक कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे 10 UF 450 volt capacitor लगा हुआ है, इसके माइनस प्लस पे चेक कर लेंगे, Supply शॉर्ट तो नहीं है। जी हाँ, देखिए यहाँ पे Supply ये बिल्कुल Supply ही शॉर्ट हो रहा है, तो यानी कि ये आईसी अंदर से शॉर्ट है। अगर इसको चेक करेंगे तो ये देखिए Supply बिल्कुल शॉर्ट है, तो ये Supply शॉर्ट कर रहा है, तो इसलिए हमें कंपोनेंट का भी पता नहीं चलेगा कि कौन सा कंपोनेंट शॉर्ट है। तो सबसे पहले इस आईसी को बाहर निकालेंगे। तो अब देखिए ये आईसी को मैं बाहर निकाल लिया, ये बिल्कुल फटा हुआ है, इसका नंबर सही से दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसके जगह पे हम यूज करेंगे दूसरा आईसी। तो अब ये आईसी को निकाल लिया। अब इसके डायोड को चेक करेंगे। देखिए इस डायोड को कैसे चेक करना है कि ये पट्टी वाले साइड में आपको मल्टीमीटर का ब्लैक प्रो रखना है और बिना पट्टी वाले साइड में मल्टीमीटर का रेड प्रो रखना है, तो कंटिन्यूटी वहाँ पे आना चाहिए, बीप की आवाज़ नहीं आना चाहिए। और उसके बाद बिना पट्टी वाले साइड में ब्लैक प्रो रखेंगे और पट्टी वाले साइड में रेड प्रो रखेंगे, तो कंटिन्यूटी भी नहीं आना चाहिए और बीप भी नहीं आना चाहिए, तो डायोड सही है। तो हमारा ये चारों डायोड सही है। अब देखिए हमारा यहाँ पे ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ पे ये Supply शॉर्ट बता रहा था, तो अब शॉर्ट नहीं बता रहा है, यानी कि ये आईसी ही शॉर्ट था। इसको चेक कर लेंगे। देखिए ये आईसी बिल्कुल शॉर्ट है, देखिए तो ये IC short होने के कारण फट गया है। जहाँ पे हम दूसरा IC लगाएंगे जो DD free dish का सेट टॉप बॉक्स होता है। तो इसमें देखिए एक IC यहाँ पे लगा हुआ है, इसका नंबर मैं आपको दिखाता हूँ, शायद आपको दिखे, कैमरा में शायद दिखे या ना दिखे। देखिए AP8022 इसका नंबर है। तो इसका एक बार tracing कर लेते हैं। देखिए ये IC काम कैसे करेगा मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए ये IC जो है इधर कट है, ठीक है। तो ये IC cut का मतलब क्या होता है, देखिए IC में भी एक कट होता है यहाँ पे, तो ये ऐसे लगेगा ये कट, और बोर्ड में जो ये कट है जहाँ बनाया हुआ है उधर दोनों एक साइड लगाया जाता है। एक बार मैं ऐसे ही आपको डाल के थोड़ा tracing करवा देता हूँ इस बोर्ड का। तो इसमें IC लगा देंगे, ये IC मैं लगा दिया, ठीक है। अब देखिए इस बोर्ड को tracing करेंगे तो दोनों को मैं tracing करके आपको बताता हूँ। देखिए दोनों IC को मैं सेम लगा दिया जैसे लगना चाहिए। ये कट इसका IC का दिख रहा होगा आपको, इसका मतलब ये पिन एक नंबर है, ये पिन एक नंबर है। सेम IC को मैं रख लिया। अब इसको मैं ऐसे पलट लेते हैं, देखिए इस तरीके से इसको उल्टा कर लिया। अब देखिए तो IC का ये चार पिन एक ही में कनेक्ट है, इसमें भी देखिए ये चार पिन एक ही में कनेक्ट है। अब ये IC का ये दो पिन एक ही प्रिंट में कनेक्ट है। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये दोनों पिन एक ही प्रिंट में कनेक्ट है। अब देखिए ये सेम मैच कर रहा है। अब इसका Supply भी देख लेते हैं कि दोनों का Supply IC का सेम है या नहीं। तो देखिए इसमें पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ है, जो ये ब्रिज बन के AC को DC में चेंज कर रहा है। तो यहाँ से माइनस आउट हो रहा है और यहाँ से प्लस आउट हो रहा है। इधर अगर करेंगे तो देखिए ये दोनों प्रिंट एक है और ये दोनों प्रिंट एक है। यहाँ से माइनस आउट हो रहा है, यहाँ से प्लस आउट हो रहा है। अगर यहाँ कैपेसिटर देखें तो देखिए ये माइनस वाला और ये प्लस वाला, तो इसको पलटेंगे तो देखिए ये प्लस है और ये पट्टी वाला साइड माइनस है, तो ये माइनस हो गया। अब देखिए ये क्या है कि ये जो Supply है माइनस वाला, तो पहले ये माइनस वाला Supply को देख लेते हैं। तो देखिए ये माइनस का है, जैसे कि यहाँ से माइनस आउट हो रहा है और यहाँ आया। यहाँ पे देखिए ये बड़ा वाला कैपेसिटर लगा हुआ है माइनस वाला, तो ये माइनस हो गया प्रिंट। ये यहाँ से ऐसे आया और यहाँ आके ये दोनों प्रिंट में आ रहा है, जहाँ पे IC के दोनों पिन एक ही प्रिंट में कनेक्ट है, तो ये माइनस की Supply यहाँ पे आ गया। अब इस बोर्ड में आपको दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे भी ये ब्रिज रेक्टिफायर बन रहा है, तो इसका देखिए ये दोनों पिन एक है, तो यहाँ से माइनस आउट हो रहा है, ये माइनस आउट हो रहा है यहाँ से, और ये प्लस आउट हो रहा है। देखिए दोनों पट्टी वाला साइड, तो यहाँ से प्लस आउट हो रहा है, यहाँ से माइनस आउट हो रहा है। अब देखिए कैपेसिटर का ये माइनस लगा हुआ है जो कि यहाँ से माइनस आउट हो रहा है यहाँ, तो ये पॉइंट देखिए कैपेसिटर का माइनस, तो ये माइनस चला और यहाँ पे उसमें जो Supply सेम यहाँ पे है, या इसमें भी ये दोनों पिन जो एक ही प्रिंट में कनेक्ट है, यहाँ पे Supply आ गया माइनस की, ये माइनस की Supply दोनों बोर्ड में सेम है। उसके बाद अब देखेंगे प्लस की Supply, जैसे माइनस की मैंने बताया कि ये दोनों प्रिंट पे आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे प्लस की Supply है, अब ये प्लस यहाँ से आउट हो रहा है, तो ये प्लस यहाँ कैपेसिटर भी बड़ा वाला लगा हुआ है, ये प्लस यहाँ से आके और ये ट्रांसफार्मर जो है इसके एक पिन में कनेक्ट हो गया और Supply यहाँ से यहाँ आउट होके ये चारों में आ गया। तो ये चारों पिन जो है ये Supply वाला पिन है पॉजिटिव का। तो देखिए ये और ये पिन आपस में बीप की साउंड देगा, क्योंकि ये ट्रांसफार्मर के कॉइल जो वाइंडिंग है उसके द्वारा यहाँ पे Supply मिल रहा है। तो यहाँ पे चेक कर लेंगे, तो देखिए बीप की साउंड आनी चाहिए, आवाज़ आ रही होगी आपको बीप की साउंड, ठीक है। ये प्लस की Supply जो है वो इस ट्रांसफार्मर के कॉइल के द्वारा यहाँ चारों पिन एक ही प्रिंट में कनेक्ट है, यहाँ मिल गया। अब इसमें देखिए यहाँ पे जैसे बताया कि ये वाला प्लस का है, यहाँ से प्लस आउट हो रहा है, तो इसको उल्टा करेंगे तो देखिए यहाँ जो आया यहाँ से प्लस आउट हो रहा है, कैपेसिटर का माइनस है और इधर प्लस है जो कि ये रहा। यहाँ से ऐसे प्रिंट चल रहा है और यहाँ के यहाँ आया। अब देखिए यहाँ पे भी ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ है जिसका एक पिन यहाँ पे है और दूसरा वाला इधर है, यानी कि ये यहाँ पे कनेक्ट है। देखिए तो ये दोनों पिन में कंटिन्यूटी आना चाहिए, जो कि ये Supply ये कॉइल के द्वारा, ये ट्रांसफार्मर के कॉइल जो वाइंडिंग है इसके द्वारा ये चारों पिन को मिल रहा है। ये सारा प्रिंट एक ही है, तो यहाँ भी कंटिन्यूटी आना चाहिए। तो अभी आपको चेक करके इसमें भी दिखा देते हैं। देखिए ये दोनों कंटिन्यूटी आ रहा है, ठीक है। तो ये Supply यहाँ से बढ़ गया, यानी कि हमारा Supply दोनों मैच कर गया, दोनों सेम Supply हो गया, यहाँ पे और यहाँ पे Supply आ रहा है, इसका भी यहाँ और यहाँ Supply आ रहा है, यहाँ पे माइनस यहाँ पे प्लस, इसमें भी यहाँ पे माइनस यहाँ पे प्लस, ठीक है। तो ये Supply का हो गया जो सेम मैच कर रहा है। अब देखिए इसके बाद ये दोनों पिन आपस में कनेक्ट है एक ही प्रिंट में, उसके बगल वाला ये पिन है। अब ये पिन से देखिए यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है ये। उसके बाद ये प्रिंट आगे ऐसे आया, ये ऑप्टो कपलर के एक पिन में कनेक्ट है, देखिए यहाँ पे। अब इसमें मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए दो पिन के बाद जो एक ही पिन में कनेक्ट है, उसके बाद ये वाला पिन है, यहाँ से यहाँ और यहाँ देखिए एक ये कैपेसिटर यहाँ भी कनेक्ट है। उसके बाद यहाँ से ये यहाँ आया प्रिंट, जो कि यहाँ पे देखिए ऑप्टो कपलर लगा हुआ है, तो इसी के एक पिन पे ये कनेक्ट है प्रिंट, तो ये सेम मैच कर रहा है। उसके बाद ये वाला जो पिन है इसके बगल वाला, वो देखिए यहाँ से एक कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पे, यहाँ लगा। उसके बाद यहाँ से प्रिंट आगे बढ़ा और ये यहाँ से यहाँ एक कंपोनेंट लगा हुआ है, ये देखिए ये 10K का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और ये फिर यहाँ ऑटो कपलर के दूसरे पिन पे आ गया। तो इसमें भी यहाँ देखिए इस पिन के बाद ये पिन है, ये पिन पे एक ये कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ भी। उसके बाद ये वाला प्रिंट ऐसे यहाँ आया, तो ये ऑटो कपलर के एक टांग पे आ गया यहाँ, ठीक है। तो इस तरीके से ये बिल्कुल मैच कर रहा है और इस आईसी का बिल्कुल Supply और सब कुछ मैच कर रहा है। तो ये आईसी निकाल के इसमें लगाएंगे तो देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं। इस आईसी को निकाल के और इसमें लगाएंगे, तो ये आईसी को मैं निकाल लेता हूँ। अब देखिए इस आईसी को मैं निकाल लिया। यहाँ पे नंबर शायद आप लोग को दिख रहा हो, AP8022 इसका नंबर है। इस आईसी का नंबर क्या है, ये शायद इस आईसी का नंबर क्या है ये क्लियर दिख नहीं रहा है। इसको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको, शायद दिखे। ये फट गया है जिसके कारण ये नंबर पता ही नहीं चल रहा है कि क्या है, लेकिन हमें ऐसा लग रहा है कि GLDZ8012 ऐसा मेरे को दिख रहा है ये, लेकिन क्लियर मेरे को भी नहीं दिख रहा है, ये फटा हुआ है जिसके कारण। तो चलिए इसके जगह पे मैंने आपको ये दोनों बोर्ड का ट्रेसिंग करवाया, सब कुछ सेम था, इसलिए ये आईसी मैं इसमें लगा रहा हूँ कि शायद काम कर जाए। तो देखते हैं ये आईसी यहाँ पे काम करता है कि नहीं। तो देखिए ये कट जो है, ऐसे कट को सेम आईसी का कट और ये सर्किट में जो कट है सेम मिला के और इसमें डालेंगे। देखिए इसको सोल्ड कर लेंगे।
अब देखिए मैं इसको सोल्ड कर लिया। अब थोड़ा इसमें ब्रश मार देंगे ताकि साफ़ हो जाए, इसका जो पेस्ट लग जाता है तो इसको साफ़ कर लेंगे। अब देखिए ये मैं IC को लगा लिया। अब इसके बाद ये फ्यूज कटा हुआ है तो इस पर पतली वायर जोड़ लेंगे ताकि आगे कोई दिक्कत ना आए। अगर शॉर्टिंग आगे भी कुछ रहेगा तो ये फ्यूज कट जाएगा हमारा, तो इस पर पतली सी वायर लगा लेंगे। देखिए ये हमारे पास ये पतली वायर है, शायद आपको दिखे। ऐसे पतली वायर कनेक्ट कर देंगे तो ये फ्यूज़ का काम करेगा। तो ये फ्यूज़ कनेक्ट कर लिया मैं, पतली वायर लगा दिया इसमें। अब क्या करेंगे कि एक बार यहाँ शॉर्ट जो दिखा रहा था कैपेसिटर पे, यहाँ शॉर्ट दिखा रहा था, ये सब भी चेक कर लेंगे। देखिए अब ये शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है, यानी कि बिल्कुल सही हो गया है। लेकिन इसमें क्या करेंगे कि डायरेक्ट Supply नहीं देंगे। देखिए ये हमारे पास सीरीज लैंप है, पहले इसको सीरीज लैंप से चेक करेंगे क्योंकि ये IC अभी क्लियर नहीं है कि काम करेगा नहीं करेगा। तो ये IC डाला है, अगर कोई कंपोनेंट ख़राब है, ये शॉर्ट हो गया था तो हो सकता है आगे भी कोई दिक्कत हो जिसके कारण शॉर्ट हुआ हो ये। तो अभी हम इसको Supply सीरीज लैंप से देंगे। अगर ये सही रहा उसके बाद डायरेक्ट लगाएंगे। तो देखिए इसको मैं सीरीज लैंप को बोर्ड में लगाता हूँ, ठीक है। अब देखिए ये सीरीज लैंप काम कर रहा है। अब यहाँ पे Supply देंगे ये दोनों प्लग पे। देखिए यहाँ पे ये LED glow कर रहा है जब इसको सीरीज से Supply दे रहे हैं। देखिए अगर ये शॉर्टिंग होता तो हमारा ये बल्ब जो है वो बहुत तेज़ जलता, लेकिन ये बल्ब नहीं जल रहा है, ये LED glow हो रहा है। इसका क्या मतलब है, अब हमारा ये SMPS supply बिल्कुल सही है। अब इसको डायरेक्ट Supply दे सकते हैं। सीरीज लैंप को हटा देता हूँ। अब देखिए इसको, अब इसको Supply देता हूँ डायरेक्ट। देखिए सही है, ये LED glow कर रहा है। अब यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेंगे। तो देखिए मल्टीमीटर को 20 के रेंज में लगा लिया। अब यहाँ पे वोल्टेज देख लेते हैं कितना आता है। तो देखिए अब Supply भी सही आ गई, तो ये हमारा IC successful हो गया। तो इस तरीके से आपको रिपेयर कर लेना है। अब मैं इसको निकाल लेता हूँ। अब देखिए इस SMPS supply को मैंने सही कैसे किया। हमारे पास ये IC भी नहीं था, ठीक है। लेकिन सर्किट को tracing किया, उसके बाद ये सेटअप बॉक्स का सर्किट जो था इसी को tracing किया, पे जो भी कंपोनेंट इसमें लगा था वो सेम लगा था, जो भी कंपोनेंट जो भी पिन शॉर्ट था इसमें भी शॉर्ट था, मतलब कि इस आईसी और ये आईसी में दोनों मैच कर गया। इसलिए मैं इस सेटअप बॉक्स वाला SMPS supply से ये आईसी निकाल के और इसमें डाल दिया, तो ये बिल्कुल ओके हो गया। तो इस तरीके से आपको ठीक कर लेना है। तो कभी भी कोई भी चीज़ आपका रिपेयर कराएं तो कभी बोर्ड चेंज हो तो उस बोर्ड को आप घर पे लेके आ जाएं और उसको रखें, वो बहुत काम आता है। जैसे आज मेरा ये पावर Supply DTH का था, ये काम आया, ऐसे ही आपको भी काम आ सकता है। तो कोई भी बोर्ड हो उसको संभाल के रखें। बहुत ऐसा कंपोनेंट होता है जो कि आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, जो पुराने बोर्ड में मिल जाएगा। तो इस तरह से मैंने जैसे इस बोर्ड से निकाल के और ये आईसी इसमें डाला तो ये बिल्कुल सही हो गया। तो ऐसे ही सही कर लेना है। लेकिन कभी भी आप आईसी डालें तो नंबर नहीं मैच कर रहा है, लेकिन आईसी सेम काम कर गया। मैंने इसका tracing किया दोनों बोर्ड का, सब कुछ सेम लगा मेरे को, नंबर नहीं मैच किया लेकिन फिर भी डाल दिया कि सब कुछ सेम था, Supply सेम था, जो भी कंपोनेंट लगा हुआ था इसके पिन पे इसके पिन पे दोनों सेम था, तो मैं लगा दिया और काम बिल्कुल सही कर गया। तो ऐसे ही आपको कर लेना है। अब देखिए इसका आईसी नंबर और इसका आईसी नंबर बिल्कुल अलग है, फिर भी ये काम कर गया। तो ये सेट टॉप बॉक्स का SMPS supply था जिसका आईसी मैं निकाल के और ये CCTV कैमरे के SMPS supply में लगा दिया। तो अब ये बोर्ड बिल्कुल ओके हो गया है। तब इसको ये बॉडी जो है इसमें सेट कर लेंगे। तो देखिए इसको अब कैसे सेट करना है, जैसे खोला था उसी तरह से इसको सेट करना है। तो देखिए अंदर दो खांचा है, इसमें ये बोर्ड को फंसा लेंगे ऐसे, देखिए। उसके बाद ये इस तरीके से बैठ जाता है। उसके बाद ये इसका कवर है, कवर को एक को इस तरफ और एक को इस तरफ ऐसे ये खांचा जो दिया हुआ है इसमें जैसे फंसाया हुआ था वैसे ही फंसा देंगे, देखिए ऐसे। और इधर वाले को फिर ऐसे ही फंसा देंगे ऐसे। उसके बाद ये जो LED है इसको यहाँ नीचे, ये देखिए LED को यहाँ LED वाले में फंसा के और ये यहाँ पे ऐसे इधर और इधर खांचे में डाल देंगे ऐसे। इसको देखिए ऐसे ये बैठ गया। ये LED देखना चाहिए, जब लाइट देते हैं तो ये ग्लो करती है। अब इसके बाद ये पेंच को इसमें टाइट कर देंगे, दोनों पेंच को ऐसे। अब इसको कस देंगे।
देखिए इधर वाले को कस देंगे। अब ये जो SMPS था वो बिल्कुल रेडी है। अब देखिए एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। ये इसमें लगाएंगे, देखिए LED glow हो गई। ठीक है, ये बिल्कुल ओके हो गया अब। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। जो दोस्त इलेक्ट्रॉनिक्स में रुचि रखते हों उनको शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल घंटी को ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, thank you.